स्पोर्ट्स कार निर्माता फेरारी ने भारत में दो सौ छियानवे जीटीबी लॉन्च किया है, जो कार निर्माता के लाइनअप में फेरारी एफ आठ ट्राइब्यूटो की जगह लेता है। डॉट नई Ferrari दो सौ छियानवे जीटीबी फेरारी की पहली कार है जिसे मिडमाउंटेड हाइब्रिड इंजन वी छह इंजन द्वारा संचालित किया गया है, जो कार को केवल शुद्ध ईवी मोड में चला सकता है और गति तक पहुंचने में मदद करता है, जो नियमित उत्पादन कारों को शर्मसार कर देगा। नई Ferrari दो सौ छियानवे जीटीबी में तीन डॉट शून्य लीटर व ई छह इंजन है, जो छह सौ चौवन बीएचपी उत्पन्न करता है और टर्बोचार्जर इंजन के दोनों किनारों के बीच लगाए जाते हैं, जिससे यह कॉम्पैक्ट और प्रभावी हो जाता है। डॉट इंजन को फ्लोर माउंटेड सात पैंतालीस के डब्ल्यू एच बैटरी पैक द्वारा पूरक किया गया है, जो अतिरिक्त एक सौ चौंसठ बीएचपी का उत्पादन करता है, जो दो सौ छियानवे जीटीबी को 25 किलोमीटर की पूरी इलेक्ट्रिक रेंज देने और 135 किलोमीटर प्रति घंटे की शीर्ष गति तक पहुंचने के लिए पर्याप्त है। डॉट दोनों आंतरिक दहन इंजन और इलेक्ट्रिक मोटर ने Ferrari दो सौ छियानवे जीटीबी को कुल 818 बीएचपी और 740 एनएम टॉर्क देने के लिए संयुक्त किया। पावर को पीछे के पहियों में आठ सौ प ई the automatic dual clutch gearbox के माध्यम से भेजा जाता है, जो कार को 2.9 सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटे और 330 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की शीर्ष गति तक ले जाता है। डॉट एक नए हाइब्रिड इंजन के साथ फेरारी अपने कुल वजन पर 1470 किलोग्राम पर नियंत्रण रखने में कामयाब रही है, जो कि एफ आठ ट्रिब्यूटो की तुलना में 30 किलोग्राम अधिक है। फेरारी ने पीछे के डेक के नीचे सक्रिय रियर विंग को छिपाकर डिजाइन को सरल रखने में भी कामयाबी हासिल की है। जो कार निर्माता का दावा है कि 250 किलोमीटर प्रति घंटे पर 100 किलोग्राम डाउनफोर्स उत्पन्न करेगा। डॉट कीमत की बात करें तो फेरारी ने नए दो सौ छियानवे जीटीबी की कीमत का खुलासा नहीं किया है। हालांकि डीलरशिप और जानकार लोगों ने कहा है कि इसकी कीमत पाँच तीन रुपए से पाँच दशमलव चार करोड़ रुपए के बीच होगी, जो कि एक अच्छी तरह से निर्दिष्ट के लिए एक्स शोरूम होगी। डॉट दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ऑटोमोबाइल की ताज़ा अपडेट और खबरें यहाँ मिलेंगी।